इस video me mai आपको दिखाने वाला हूँ इतिहास कक्षा 12 के पाठ एक ईट मनके तथा अस्थियां के कुछ इंपॉर्टेंट बहुविकल्पी क्वेश्चन। I hope कि आपकी इससे बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और अगर आप अच्छे से तैयार करते हैं इसे तो बोर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। जिसमें पहला है, रेडियो कार्बन विश्लेषण पद्धति द्वारा harappa sabhyata का काल निर्धारण कितना माना जाता है, जिसका उत्तर है 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक माना जाता है। ध्यान रहे अभी इसी के जैसा एक और प्रश्न है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। दूसरा है, हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख केंद्र कौन-कौन से हैं? उत्तर, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा, धौलावीरा आदि। और भी हैं पर चार पांच याद कर लेते हो इतना काफ़ी है। है भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? उत्तर है जनरल अलेक्जेंडर कनिंघम को। चौथा है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने तथा कब की? उत्तर, राय बहादुर दयाराम साहनी ने 1921 ईस्वी में की थी। पांचवा है, मोहनजोदड़ो की खोज किसने और कब की? उत्तर है राखाल दास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में की थी। लेकिन अगर आप सीरीज़ में देखेंगे तो अलग-अलग सीरीज़ में अलग-अलग उत्तर दिया गया है। जैसे विद्या के सीरीज़ में 1925 दिया है और राजीव के सीरीज़ में 1920 कुछ ऐसा दिया है, लेकिन करेक्ट आंसर 1922 है, ये आपको ध्यान रखना है। गूगल भी कर लो तो यही आंसर मिलेगा। छठवां प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है? उत्तर है रावी नदी के किनारे। सातवां है, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु नदी के किनारे। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में। सिंधु नदी का प्रमुख बंदरगाह कौन सा था? उत्तर है लोथल। प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में मनका बनाने की फैक्ट्री कहाँ थी? ये फैक्ट्री ना बोलकर आप कुछ और बोल सकते हो, या फिर मनका कहाँ बनाए जाते थे? उत्तर है चन्हूदड़ो में। हड़प्पा सभ्यता का कुल क्षेत्रफल कितना है? तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? अन्नागार, जहां अनाज रखा जाता था। सिंधु सभ्यता में अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? कालीबंगा एवं लोथल में। हड़प्पा सभ्यता में किस कार्बन पद्धति का उपयोग किया गया? कार्बन चौदह का, या फिर आप सी चौदह भी बोल सकते हो। हड़प्पा सभ्यता की सबसे पुरानी वस्तु कौन सी है? हड़प्पाई मुहर, जो सिलखड़ी नामक पत्थर से बनी है। हड़प्पा सभ्यता में कौन कौन से विशेष वस्तुएं मिली हैं? पत्थर के फलक, मोहरें, मनके एवं पकी हुई ईंट। सत्रहवां प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण कब से कब तक माना गया है? यही वाला मैं कह रहा था कि यहाँ पर कंफ्यूज मत होना। एक है रेडियो कार्बन पद्धति द्वारा हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण और एक है हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण कब से कब तक माना गया है। छब्बीस सौ ईसा पूर्व से लेकर उन्नीस सौ ईसा पूर्व तक माना गया है। इसे मैंने बोल रहा था कि यहाँ पर कंफ्यूज मत होना। एक है रेडियो कार्बन पद्धति द्वारा हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण और एक नॉर्मली है, तो दोनों आपको अच्छे से क्लियर कर लेना है। अगला है, हड़प्पा सभ्यता के लोग किस तरह से अपनी आवश्यकताओं को पूरा करते थे?
उत्तर है कंदमूल, जानवरों एवं मछलियों से या फिर मांस मछलियों से। हड़प्पा सभ्यता के स्थलों से किन किन अनाजों के दाने मिले हैं? गेहूं, जौ, सफ़ेद चना, तिल, बाजरा आदि। मिट्टी के हल तथा जुते हुए खेत के प्रारूप कहाँ से मिले हैं? मिट्टी के हल चोलिस्तान के बनावली से मिले हैं और जुते हुए खेत राजस्थान के कालीबंगा से मिले हुए हैं। इक्कीसवां है, दुर्ग की ऊंचाई का क्या कारण था? क्योंकि वहाँ की संरचनाएं कच्ची ईंट के चबूतरों से बनी थी। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो में कितने कुएं थे? सात सौ कुएं। हड़प्पा सभ्यता के समकालीन कौन थे? मिस्र के विशाल पिरामिड। मोहनजोदड़ो में कितने मोहरें प्राप्त हुए, उस पर क्या अंकित था? उत्तर है, मोहनजोदड़ो से बारह सौ मोहरें प्राप्त हुई। उन मोहरों पर पशुपति अंकित थे, जिसमें एक कुबड़ बैल की प्राप्ति हुई। अगला प्रश्न है, इन मोहरों पर चिन्हों की कितनी संख्या थी? तीन सौ पचहत्तर से चार सौ के मध्य। छब्बीसवां और लास्ट प्रश्न है, तौल करने के लिए किस चीज़ का उपयोग किया जाता था? उत्तर है बाटों का। तो देखो, बहुविकल्पी याद करने का एक यही फ़ायदा होता है, अगर आप बहुविकल्पी और अति लघुत्तरीय याद करते हैं तो आप लॉन्ग टाइप आंसर अपने आप लिख सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इतने बड़े भी नहीं हैं कि आपको याद ना हो, छोटे छोटे प्रश्न हैं, इसे अच्छे से याद कर लीजिए, बोर्ड एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा या फिर थोड़ी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना।